Radhe Radhe दोस्तों, कैसे हैं आप सब? हमारे YouTube channel में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको अंगारिका चतुर्थी की कथा और महत्व बताएंगे। दोस्तों, हर माह में दो गणेश चतुर्थी आती हैं, लेकिन गणेश चतुर्थी जब मंगलवार के दिन आती है तो उसे अंगारिका चतुर्थी के नाम से जाना जाता है। शास्त्रों के अनुसार अंगारिकी चतुर्थी व्रत जीवन के किसी भी क्षेत्र में सफलता के लिए बहुत लाभदायी माना गया है। इस व्रत में श्री गणेश को सबसे पहले याद किया जाता है। इस संबंध में ऐसी मान्यता है कि अंगारिकी चतुर्थी का व्रत करने से पूरे साल भर की चतुर्थी व्रत का फल मिलता है। घर परिवार की सुख शांति, समृद्धि, प्रगति, चिंता व रोग निवारण के लिए मंगलवार के दिन आने वाली चतुर्थी का व्रत किया जाता है। अंगारिकी चतुर्थी की कथा सुनने मात्र से ही पूरे साल भर के चतुर्थी व्रत का फल मिलता है और भगवान श्री गणेश की कृपा से सभी कष्टों और संकटों से मुक्ति मिलती है। अंगारिकी चतुर्थी को अंगारक चतुर्थी और अंगारिका चतुर्थी भी कहा जाता है। अंगारक चतुर्थी की महात्म्य कथा गणेश पुराण के उपासना खंड के साठवें अध्याय में वर्णित है। अंगारक चतुर्थी की कथा इस प्रकार है। पृथ्वी देवी ने महामुनि भारद्वाज के जपा पुष्प तुल्य अरुण पुत्र का पालन किया। सात वर्ष के बाद उन्होंने उसे महर्षि के पास पहुंचा दिया। महर्षि ने अत्यंत प्रसन्न होकर अपने पुत्र का आलिंगन किया और उसका सविधि उपनयन कराकर उसे वेद शास्त्रादि का अध्ययन कराया। फिर उन्होंने अपने प्रिय पुत्र को गणपति मंत्र देकर उसे गणेश जी को प्रसन्न करने के लिए आराधना करने की आज्ञा दी। मुनि पुत्र ने अपने पिता के चरणों में प्रणाम किया और फिर पुण्यस्य लीला गंगा जी के तट पर जाकर वह परम प्रभु गणेश जी का ध्यान करते हुए भक्तिपूर्वक उनके मंत्र का जप करने लगा। वह बालक निराहार रहकर एक सहस्त्र वर्ष तक गणेश जी के ध्यान के साथ उनका मंत्र जपता रहा। माघ कृष्ण चतुर्थी को चंद्रोदय होने पर दिव्य वस्त्रधारी अष्टभुज चंद्रभाल प्रसन्न होकर प्रकट हुए। उन्होंने अनेक शस्त्र धारण कर रखे थे। वे विविध अलंकारों से विभूषित अनेक सूर्यों से भी अधिक दीप्तिमान थे। भगवान गणेश के मंगलमय अद्भुत स्वरूप का दर्शन कर तपस्वी मुनि पुत्र ने प्रेम गदगद कंठ से उनका स्तवन किया।
प्रभु बोले, मुनि कुमार, मैं तुम्हारे धैर्यपूर्ण कठोर तप एवं स्तवन से पूर्ण प्रसन्न हूँ। तुम इच्छित वर मांगो, मैं उसे अवश्य पूर्ण करूँगा। प्रसन्न पृथ्वी पुत्र ने अत्यंत विनय पूर्वक निवेदन किया, प्रभु, आज आपके दुर्लभ दर्शन कर मैं कृतार्थ हो गया। मेरी माता पर्वत मालिनी पृथ्वी, मेरे पिता, मेरा तप, मेरे नेत्र, मेरी वाणी, मेरा जीवन और जन्म सभी सफल हुए। दया में मैं स्वर्ग में निवास कर देवताओं के साथ अमृत पान करना चाहता हूँ। मेरा नाम तीनों लोकों में कल्याण करने वाला मंगल प्रख्यात हो। पृथ्वी नंदन ने आगे कहा, करुणा मूर्ति प्रभु, मुझे आपका भुवन पावन दर्शन आज माघ कृष्ण चतुर्थी को हुआ है। अतएव यह चतुर्थी नित्य पुण्य देने वाली एवं संकट हारनी हो। सुरेश्वर, इस दिन जो भी व्रत करे आपकी कृपा से उसकी समस्त मनोकामनाएं पूर्ण हो जाया करें। सद सिद्ध प्रदाता भगवान श्री गणेश ने वर प्रदान किया, मेदिनी नंदन, तुम देवताओं के साथ सुधा पान करोगे। तुम्हारा मंगल नाम सर्वत्र विख्यात होगा। तुम धरणी के पुत्र हो और तुम्हारा रंग लाल है, अतः तुम्हारा एक नाम अंगारक भी प्रसिद्ध होगा और यह तिथि अंगारक चतुर्थी के नाम से प्रख्यात होगी। पृथ्वी पर जो मनुष्य इस दिन मेरा व्रत करेंगे उन्हें एक वर्ष पर्यंत चतुर्थी व्रत करने का फल प्राप्त होगा। निश्चय ही उनके किसी कार्य में कभी विघ्न उपस्थित नहीं होगा। परम प्रभु गणेश ने मंगल को वर देते हुए आगे कहा, तुमने सर्वोत्तम व्रत किया है, इस कारण तुम अवंती नगर में परंतप नामक नरपाल होकर सुख प्राप्त करोगे। इस व्रत की अद्भुत महिमा है। इसकी कथा सुनने मात्र से मनुष्य की समस्त मनोकामनाओं की पूर्ति होगी। ऐसा कहकर गजमुख अंतर्ध्यान हो गए। मंगल ने एक भव्य मंदिर बनवाकर उसमें दस भुज गणेश जी की प्रतिमा स्थापित कराई। उसने उसका नामकरण मंगल मूर्ति किया। वह श्री गणेश विग्रह समस्त मनोकामनाओं को पूर्ण करने वाला अनुष्ठान, पूजन और दर्शन करने से सबके लिए मोक्षप्रद होगा। तभी से मंगलवार के दिन आने वाली गणेश चतुर्थी को अंगारक गणेश चतुर्थी के नाम से जाना जाने लगा। पृथ्वी पुत्र ने मंगलवारी चतुर्थी के दिन व्रत करके श्री गणेश की आराधना की। उसका एक अत्यंत आश्चर्यजनक फल यह हुआ कि वे सशरीर स्वर्ग चले गए। उन्होंने सुर समुदाय के साथ अमृत पान किया और वह परम पावनी तिथि अंगारक चतुर्थी के नाम से प्रख्यात हुई। यह पुत्र पौत्रादि एवं समृद्धि प्रदान कर समस्त कामनाओं को पूर्ण करती है। परम कारुणिक गणेश जी को अंतर हृदय की विशुद्ध प्रीति अभीष्ट है। श्रद्धा और भक्ति पूर्वक त्रयताप निवारक दया निधान मोदक प्रिय सर्वेश्वर गजमुख कपित्थ जम्बो और वन्य फलों से ही नहीं, दूर्वा के दो दलों से भी प्रसन्न हो जाते हैं और मुदित होकर समस्त मनोकामनाओं की पूर्ति करते हैं। जन्म जरा मृत्यु का सदर पाश नष्ट कर अपना दुर्लभतम परमानंद पूरित दिव्य धाम भी प्रदान करते हैं। अंगारकी चतुर्थी का व्रत मंगल भगवान और गणेश भगवान दोनों का ही आशीर्वाद प्रदान करता है। किसी भी कार्य में कभी विघ्न नहीं आने देता और साहस एवं ओजस्विता प्रदान करता है। संसार के सारे सुख प्राप्त होते हैं तथा श्री गणेश जी की कृपा सदैव बनी रहती है। गणेश जी को सभी देवताओं में प्रथम पूज्य एवं विघ्न विनाशक माना जाता है। श्री गणेश जी बुद्धि के देवता हैं। इनका उपवास रखने से मनोकामना की पूर्ति के साथ साथ बुद्धि का विकास व कार्यों में सिद्धि प्राप्त होती है। श्री गणेश जी को चतुर्थी तिथि बेहद प्रिय है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार चतुर्थी तिथि भगवान श्री गणेश के अवतरण की तिथि मानी जाती है। चतुर्थी का व्रत करने वाले व्यक्ति को इस दिन प्रातः काल ही स्नान व अन्य क्रियाओं से निवृत्त होना चाहिए। इसके पश्चात उपवास का संकल्प लेना चाहिए। संकल्प लेने के लिए हाथ में जल व दूर्वा लेकर गणपति जी का ध्यान करते हुए संकल्प में यह मंत्र बोलना चाहिए। मंत्र है, मम सर्व कर्म सिद्धे सिद्धि विनायक पूजन मह करिष्ये। संकल्प लेने के बाद एक कलश लें, कलश में शुद्ध जल भरें। इस कलश के मुंह पर कोरा कपड़ा बांधें। इसके बाद कलश के ऊपर भगवान श्री गणेश की सोने, तांबे या मिट्टी की बनी प्रतिमा रखनी चाहिए। कलश के ऊपर भगवान श्री गणेश जी की प्रतिमा स्थापित करने के बाद भगवान जी के सामने शुद्ध घी का दिया जलाकर भगवान श्री गणेश जी को दूर्वा अर्पित करनी चाहिए। इसके बाद मोदक या लड्डू का भोग लगाना चाहिए। फिर भगवान श्री गणेश जी का अक्षत, पुष्प, गंध आदि से विधि विधान से पूजन करना चाहिए। पूरे दिन निराहार रहकर व्रत करना चाहिए। संध्या के समय फिर विधि विधान से भगवान श्री गणेश का पूजन करें। रात्रि में चंद्रमा के उदय होने पर उन्हें अर्घ्य दिया जाता है। धूप, सुपारी, गंध तथा अक्षत से भगवान श्री गणेश जी और चतुर्थी तिथि को अर्घ्य दिया जाता है। चंद्रदेव का पूजन करने के बाद व्रत को खोला जाता है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार इस प्रकार अंगारकी चतुर्थी के व्रत का जो पालन करते हैं और कथा को सुनते हैं, उनकी सभी मनोकामनाएं पूर्ण होती हैं। व्यक्ति को मानसिक तथा शारीरिक कष्टों से छुटकारा मिलता है। भक्त को संकट, विघ्न तथा सभी प्रकार की बाधाएं दूर करने के लिए इस व्रत को अवश्य ही करना चाहिए। आज के दिन अंगारक चतुर्थी की कथा सुनने से भगवान श्री गणेश की कृपा से सभी मनोकामनाएं पूर्ण होती हैं। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करना ना भूलें। हमारी इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स और रिश्तेदारों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, जिससे वह भी इसका लाभ उठा सकें। और हमारी और भी वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching. Radhe Radhe.